चंदापुर नामक गांव में बाबूलाल अपनी बेटी चंपा के साथ रहता था। बाबूलाल बहुत ही गरीब और निर्धन था। वो ढोल बजाकर अपने घर का पेट पाल रहा था। वो शादियों और पर्व त्योहारों में ढोल बजाने का काम किया करता था। ढोल बजाने के कार्य में वो इतना माहिर था कि उसके ढोल बजाते ही सभी लोग थिरकने लगते थे। एक बार वो एक शादी में ढोल बजा रहा था। बारात बस निकलने ही वाली थी, तभी लड़के के पापा आके बाबूलाल से बोलते हैं, अरे बाबूलाल, सभी लोग तो तैयार हैं, सब कुछ तैयार है, फिर किस बात की देरी, तुम अपना ढोल बजाना शुरू करो। बाबूलाल ढोल बजाना शुरू कर देता है, जिससे सभी लोग उसके ढोल की आवाज़ पे नाचने लगते हैं और थिरकने लगते हैं और सभी लोग उसका नाम भी लेते हैं। इस तरह शादियों में और पर्व त्योहारों में ढोल बजाकर वो अपना और अपनी बेटी का पेट पाल रहा था। वो शादियों में खाना खा लेता और उसी शादी से अपनी बेटी के लिए भी खाना घर ले आता था। वाह बाबा, इतने रंग बिरंगे खाना और ये मिठाई इतनी सारी, वाह ये तो बहुत स्वादिष्ट दिख रहे हैं बाबा, मैं खा लूं? मुझे बहुत जोर से भूख लगी है बाबा। हाँ हाँ बेटी खा लो, ये खाना तुम्हारे लिए ही लाया हूँ। वाह बाबा, ये चाउमीन, ये रसगुल्ले, ये बर्फी कितनी स्वादिष्ट है बाबा। बाबा मैंने ऐसा खाना और रसगुल्ला तो कभी नहीं खाया बाबा, ये बहुत अच्छा है। इस तरह बाबूलाल अपना और अपनी बेटी का पेट पाल रहा था और जो भी पैसे कमाई हो रहे थे उससे वो अपनी बेटी को अच्छे स्कूल में पढ़ाई करवा रहा था। बाबूलाल चाहता था कि उसकी बेटी पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ा होए, जिसके लिए वो अपनी बेटी की पढ़ाई में किसी तरह का कोई कमी नहीं कर रहा था। एक बार की बात है, बाबूलाल को एक शादी से ढोल बजाने का ऑफर मिला, किंतु अचानक से उसकी तबीयत खराब हो जाती है। बाबा सुबह हो गई, आप अभी तक उठे हैं क्यों नहीं? आज इतनी देरी क्यों उठने में? बेटी पता नहीं आज मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है और देखो ना शाम में एक शादी में भी जाना है मुझे ढोल बजाने के लिए, क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है। हाँ बाबा आपको तो तेज बुखार है, ये आपका सर तो बहुत गर्म लग रहा है बाबा, अब मैं क्या करूं, किसे बुलाऊं बाबा? बाबा यहाँ पास में एक सरकारी दवा खाना है, चलिए मैं आपको वहाँ डॉक्टर से दिखवा देती हूँ। ठीक है बेटी चलो चलता हूँ। इतना कहकर चंपा अपने बाबा को सरकारी दवाखाने ले जाती है और वहाँ डॉक्टर से दिखाकर उन्हें कुछ दवाइयाँ दिला देती है। डॉक्टर चंपा को बोलता है, बेटी ये कुछ दवाइयाँ हैं जो अपने बाबा को दे देना, ये कुछ आयरन और कैल्शियम है, और हाँ एक बात और, अपने बाबा को कम से कम तीन महीने तक ढोल बजाने को मत बोलना, क्योंकि उनके शरीर में हीमोग्लोबिन का मात्रा बहुत ही कम हो गई है।
इसलिए उनको बोलना जितना हो सके घर पर ही रेस्ट करें और तुम उनका पूरा ध्यान रखना। ठीक है डॉक्टर साहब, आप दवाइयाँ दे दीजिए, मैं बाबा की देखभाल करूँगी। इतना कहकर चंपा अपने बाबा को दवाइयाँ लेकर घर वापस ले आती है और अपने बाबा का पूरा ख्याल भी रखती है। कुछ दिन इसी तरह बीत जाते हैं, किंतु कुछ दिनों बाद चंपा को घर में खाने की दिक्कत आने लगती है। वो सोचने लगती है, बाबा तो बीमार हैं, मुझे ही कोई काम करना पड़ेगा, वरना मैं अपने बाबा का ध्यान कैसे रख पाऊंगी। ये सोचकर चंपा अपने बाबा का ढोल को गले में टांग बाहर निकल जाती है। जिस बैंड में उसके पापा काम करते थे वो पहले वहीं पर काम मांगने के लिए जाती है। अंकल, मेरे बाबा बहुत बीमार है, उनके बदले में मुझे कुछ काम दे दो ना, मुझे अपने बाबा का तबीयत ठीक करना है। अंकल, मुझे कोई काम दे दो ना। अरे बेटी, तुम बहुत छोटी हो, अभी तुम ये सब काम नहीं कर पाओगी, ये सब काम तुम्हारे वश का नहीं है। चंपा उदास होकर वहां से बाहर निकल जाती है। तभी बाबूलाल के साथ काम करने वाले उनका दोस्त ब्रिजेश की नजर चंपा पर पड़ती है। वो चंपा को लेकर अंदर मालिक के पास जाता है और बोलता है, सर जी इसे भी काम दे दो ना, ये बच्ची बहुत गरीब है और इसका इसके बाबा के सिवा इस दुनिया में कोई नहीं है और इसके बाबा की तबीयत बहुत खराब है, ये बहुत अच्छा ढोल बजाती है, क्या होगा, ये भी हमारे ही ग्रुप में हमारे साथ ढोल बजाने चली जाएगी। दूसरे दिन होली का त्यौहार था। बैंड पार्टी को एक समारोह में ढोल बजाने के लिए जाना था। उसी समारोह में चंपा भी उन लोगों के साथ जाती है। उस समारोह में उस छोटी सी बच्ची को देखकर सब बोलने लगते हैं, अरे ये छोटी सी बच्ची यहाँ आई है ढोल बजाने के लिए, ये कैसे ढोल बजा सकती है, ये तो काफी छोटी है अभी। हाँ हाँ सही बोल रही हो तुम, देखो ना कितनी छोटी सी है और ढोल कितना बड़ा सा लेकर आई है, ये क्या ढोल बजाएगी। किंतु जब चंपा ने ढोल बजाना शुरू किया कि उसके ढोल के आवाज पर सभी नाचने को और थिरकने को मजबूर हो गए। सभी के पैर खुद ब खुद थिरकने लगे। उस नन्ही सी जान ने इतनी अच्छी ढोल बजाई कि सभी उसके तारीफ करते नहीं थके। इधर सभी लोग रंग और गुलाल से होली खेल रहे थे। सभी लोगों ने चंपा की तारीफ की और उसे गुलाल भी लगाया। happy holi बेटा। Happy Holi sir.